गाइस, आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखना। इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके की फ़ोटो एडिट करना सिखाएंगे, वो भी lightroom ऐप का यूज़ करके। मैंने सिर्फ lightroom ऐप का यूज़ किया है एंड कुछ इस तरीके की फ़ोटो एडिटिंग कर ली है। तो अगर आपको भी सीखना है कि कैसे एक क्लिक में अपनी फ़ोटो को ऐसा एडिट करना है तो गाइस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, आप अच्छे तरीके से सीख जाओगे। सो बिना किसी तरीके इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हाँ तो गाइज हम यहाँ lightroom ऐप के अंदर आ चुके हैं। यहाँ ऑल फोटोज़ पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे गाइज हमने अपनी फ़ोटो को जो है इंपोर्ट कर लिया है, जिसे हमको एडिट करना है, ठीक है। आपको भी अपनी फ़ोटो को सबसे पहले lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लेना है। lightroom ऐप के अंदर आ जाने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले गाइज आपको इस लाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको कॉन्ट्रास्ट को लगभग यहाँ से दस परसेंट के आसपास बढ़ा लेना है एंड एक्सपोजर को थोड़ा सा माइनस कर लेना है, लगभग माइनस ट्वेंटी एंड हाईलाइट्स को भी कम कर लेना है, लगभग माइनस टेन कर लेना है आपको। शेडोज को थोड़ा सा बढ़ा देना है प्लस टेन एंड वाइट्स को कम कर लेना है माइनस टेन, ठीक है। ये सेटिंग आप देख लो, आपको भी अपनी फ़ोटो के ऊपर यही सेटिंग रखना होगा, ठीक है। ये ब्लैक्स को हम ऐसे ही छोड़ देंगे, ब्लैक्स को आपको नहीं छेड़ना है, ठीक है। अब गाइज आपको यहाँ से आना है, इस आपको इस डिटेल वाले टूल के अंदर आना है एंड यहाँ गाइज आपको शार्पनिंग को कुछ इस तरीके से बढ़ा देना है एंड यहाँ मास्किंग और नॉइज़ रिडक्शन को कुछ ऐसे आपको बढ़ा देना है, ठीक है। अब डिटेल्स को आपको बढ़ा देना है एंड यहाँ कलर नॉइज़ रिडक्शन आपको बढ़ा देना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद अभी फ़ोटो कुछ इस तरीके की दिख रही है। अब आपको यहाँ से कलर वाले ऑप्शन के अंदर आ जाना है, ठीक है। कलर वाले ऑप्शन के अंदर आ जाने के बाद गाइज यहाँ से आपको टेम्परेचर को कुछ ऐसे बढ़ा देना है। टेम्प को लगभग आपको प्लस टेन कर लेना है, टेन के आसपास आपको रख लेना है एंड टिंट आपको मिलेगी, टिंट को आपको माइनस ही रखना है, लगभग माइनस सिक्स आपको रख लेना है, ठीक है। ये सेटिंग आपको कर लेना है। अब यहाँ से गाइज आपको वाइब्रेंस को बढ़ा देना है। वाइब्रेंस को लगभग मैंने प्लस ट्वेंटी थ्री कर दिया, आपको भी कुछ यही सेटिंग रख लेना है, ठीक है। अब ये हो जाने के बाद गाइज यहाँ से आपको मिक्स टूल में चलना है। मिक्स टूल के अंदर आ जाने के बाद गाइज सबसे पहले गाइज आपको ये रेड कलर मिलेगा, जिसका सेचुरेशन आपको कुछ ऐसे बढ़ा देना है, ठीक है। रेड कलर का सेचुरेशन बढ़ा देने के बाद ये आपको मिलेगा, ये, ये वाला कलर पे आपको आ जाना है। आप देख पा रहे हो कि यहाँ एक येलो कलर है, येलो कलर पे आपको आ जाना है, ठीक है। येलो कलर पे आ जाने के बाद गाइज आपको ह्यू को कुछ ऐसे पूरा माइनस साइड कर देना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो जैसे हम कर रहे हैं एंड वैसे ही गाइज आपको ये ग्रीन कलर लेना है एंड इसकी भी ह्यू को कुछ इस तरीके से माइनस कर लेना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद गाइज अब आपको इन दोनों का सेचुरेशन भी माइनस करना है, ठीक है। जैसे कि हम ये येलो का सेचुरेशन कुछ इस तरीके से माइनस कर दे रहे हैं। अब यहाँ से ये ग्रीन कलर है, इसका भी सेचुरेशन कुछ ऐसे माइनस कर देंगे, ठीक है। माइनस कर देने के बाद गाइज आप देख पा रहे हो फोटो कुछ इस तरीके की हो गई। अब यहाँ से गाइज इसके लुमिनेंस को लगभग माइनस एट कर लेंगे एंड येलो का भी लुमिनेंस लगभग माइनस सिक्स कर लेंगे, ठीक है। इतना हो जाने के बाद गाइज अब आपको कुछ भी नहीं करना है। ये दो कलर लास्ट में आपको पर्पल एंड मैजेंटा कलर मिल जाएगा, इन दोनों का आपको सेचुरेशन बिल्कुल कम कर देना है, ठीक है। सेचुरेशन कम कर देने के बाद आपको सिंपल से डन कर लेना है, ठीक है।
अब यहाँ से गाइज आपको बैक करना है एंड यहाँ से आपको मास्किंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है, ठीक है। यहाँ से आपको एक मास्क का ऑप्शन मिलेगा, मास्किंग पे आ जाना है, यहाँ प्लस पे क्लिक करना है एंड ये गाइज यहाँ से आपको कलर रेंज पे क्लिक करना है, ठीक है। कलर रेंज पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से कलर को जो है सिलेक्ट करना है। ऐसे आप देख पा रहे हो, ऐसा कलर आप सिलेक्ट करना है ताकि आपके स्किन वगैरह पे ना आए इसका इफेक्ट, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप ध्यान से कर लेना ताकि आपका स्किन जो है बच जाए, बाकी हर जगह पे भी इसका इफेक्ट रहे, ठीक है। आप देख पा रहे हो लगभग हम यहाँ से सिलेक्ट कर रहे हैं एंड इसकी रिफाइन को आपको कम या ज़्यादा करके देख लेना है। लगभग यहाँ से हम कुछ ऐसे इसको रिफाइन को रखेंगे एंड यहाँ पे हम ऐसा जगह इसको सिलेक्ट करेंगे जिसमें हमारे स्किन पे ज़्यादा इफेक्ट इसका ना आए, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से गाइज आपको कर लेना है इसको सिलेक्ट। लगभग हम यहाँ से इतना कर लेते हैं, आप अपने अनुसार सेट कर सकते हो गाइज जहाँ पे भी आपको ज़्यादा नीड। गाइज यहाँ पे मैंने सेट कर दिया एंड इसकी रिफाइन की वैल्यू मैं थोड़ा सा जो है कम कर दे रहा हूँ ताकि स्किन पे हमारे ज़्यादा इफेक्ट ना आए। एंड जस्ट आपको अप्लाई पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अप्लाई पे क्लिक कर लेने के बाद अब आपको ये लाइट वाले कलर वाले ऑप्शन के अंदर आ जाना है एंड यहाँ से इसकी कलर ह्यू को आपको ले लेना है यहाँ पे, ठीक है। एंड आपको लगभग इसमें थोड़ा सा जो है ये वाला टोन ऐड करना है। तो देख पा रहे हो मैंने कलर पे यहाँ पे रख दिया एंड टेम्प की वैल्यू आपको कम कर लेना है, ठीक है। टेम्प की वैल्यू लगभग आपको माइनस सिक्सटी के आसपास रख लेना है एंड फोटो आप देख पा रहे हो कुछ इस तरीके की आपकी हो जाएगी। यहाँ से गाइस हम सेचुरेशन को कुछ ऐसे बढ़ा देंगे राइट साइड की तरफ एंड देख पा रहे हो कि कुछ मतलब ज़्यादा आप बढ़ाओगे तो ऐसा हो जाएगा। आप इसको लगभग इतना रखना माइनस ट्वेंटी फाइव के आसपास, ठीक है। तो मैंने इसको माइनस ट्वेंटी वन कर दिया। आप चाहो तो यहाँ से कलर वगैरह का ह्यू वगैरह यहाँ से चेंज कर सकते हो जितनी आपकी फ़ोटो के अनुसार नीड हो, ठीक है। इतना तो हमें ज़्यादा बेटर लग रहा है तो मैं इसको इतना ही रहने देता हूँ। एंड इतना हो जाने के बाद गाइज अब आपको यहाँ से बैक करना है डन करके, ठीक है। मैंने यहाँ से डन कर दिया। अब गाइज आपको चलना है इस कलर वाले ऑप्शन के अंदर दोबारा एंड ग्रेडियंट के अंदर चलना है। ग्रेडियंट के अंदर आ जाने के बाद गाइज यहाँ से इसका हम ह्यू को चेंज करेंगे, ठीक है। ह्यू में थोड़ा सा हम ये वाला कलर जो है ऐड करेंगे, लगभग थोड़ा सा ब्लू स्टोन एंड सेचुरेशन की वैल्यू लगभग हम इतना रखेंगे, ठीक है। आप देख पा रहे हो ब्लेंडिंग को हम पूरा आगे की तरफ बढ़ा देंगे एंड बैलेंस को लगभग यहाँ पे माइनस थर्टी टू कर लेंगे, ठीक है। वैसे ही गाइज आपको मिड टोन्स के अंदर चलना है एंड मिड टोन्स में भी आपको यही वाला कलर ऐड करना है, ठीक है। सेचुरेशन लगभग आपको इतना रख लेना है एंड यहाँ पे लुमिनेंस को हम बढ़ा देंगे इस बार एंड इसको डन कर लेना है, ठीक है। अब गाइज आपको हाईलाइट्स में ऐड करना है इसी वाले कलर को। हाईलाइट्स को हमने सेलेक्ट कर लिया एंड यहाँ पे सेचुरेशन की वैल्यू लगभग हम इतना रख देते हैं, ठीक है। आप देख पा रहे हो हाईलाइट्स में आप चाहो तो ये वाला कलर भी ऐड कर सकते हो, इससे आपके स्किन पे एक अच्छा इफेक्ट आएगा, ठीक है। आप देख पा रहे हो हमने ये कर लिया एंड लुमिनेंस को हमने बढ़ा दिया, ठीक है। इतना हो जाने के बाद गाइज अब आपको सिंपल से डन कर लेना है एंड आप देख पा रहे हो कि फोटो कितना मस्त लग रहा है, ठीक है। आप देख पा रहे हो ये देखो फोटो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। तो गाइज ओवरऑल हमारी एडिटिंग ना बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुकी है एंड देख पा रहे हो फोटो देखने में भी काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है, ठीक है। लेकिन अभी आप एक चीज़ और मैनेज कर सकते हो, यहाँ से आपको ये वाला कलर ऑरेंज कलर पे आपको आ जाना है, ठीक है। ऑरेंज कलर पे आ जाने के बाद इसकी थोड़ी सी जो है सेचुरेशन को कम करके लुमिनेंस को बढ़ा लेना है आपको, ठीक है। अब देख पा रहे हैं स्किन पे एक अलग ही इफेक्ट आ गया एंड थोड़ी सी ह्यू को आगे की तरफ बढ़ा लेंगे तो आप देख पा रहे हैं स्किन का कलर भी चेंज हो गया। अब ये ब्लू कलर आपको मिल जाएगा, ठीक है। ब्लू कलर का आपको कुछ इस तरीके से सेचुरेशन को मतलब पूरा कम नहीं करना है, थोड़ा सा कम करके ह्यू को चेंज कर लेना है। अब इसका सेचुरेशन हम बढ़ा देंगे एंड इसको सिंपल से डन कर लेना है आपको, ठीक है। अब देख पा रहे हो ओवरऑल फोटो, ये देखो before and after. So I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So I will see in the next video guys, love you all, take care, bye bye.